Hi friends, welcome to my YouTube channel Sarthak online education पर। आज हम यहाँ पे कुछ पढ़ेंगे पेरेंटिंग स्टाइल। आप लोगों ने पढ़ा होगा वर्ग दो के पेपरों में ये पेरेंटिंग स्टाइल घुमा फिरा के आठ से दस बार तो पूछा ही है वर्ग दो में, ठीक है, सीडीपी वाले पोर्शन में। तो ये आप लोगों ने वर्ग दो के पेपर का एनालिसिस किया होगा तो ये अवश्य वर्ड्स मिले होंगे आपको ये फोर टाइप्स के। अब ये इंग्लिश लिखी हुई है, मैं इनकी हिंदी लिखती हूँ तो आप लोग नोट्स में हिंदी ज़रूर लिखिएगा क्योंकि कन्फ्यूज़न बहुत होता है, ठीक है। मैंने अपने आप को कैसे क्लियर किया है तो मुझे ही पता है। तो चलिए ठीक है, आपको, आप लोग को कन्फ्यूज़न ना हो इसलिए मैं जितने नाम मुझे पता है मैं उतने नाम उस पेरेंटिंग स्टाइल के आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों बता देती हूँ। तो आप लोग पहले हिंदी नोट करिए, हिंदी के साथ साथ इंग्लिश भी नोट करिए, है ना। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं नाम ही बता देती हूँ। हम्म, तो ये फर्स्ट ये लिखा हुआ है अथॉरिटेटिव पेरेंटिंग। इसको हिंदी में और क्या बोलते हैं? हिंदी में बोलते हैं अधिकार, लिखते चलिएगा, आधिकारिक पेरेंटिंग। ये आधिकारिक पेरेंटिंग अथॉरिटेटिव को बोलते हैं, ठीक है। और ये लिखा हुआ है अथॉरिटेरियन यानी कि अधिकारवादी, अधिकारवादी पेरेंटिंग स्टाइल, ठीक है। ये तीसरी लिखी हुई है परमिसिव पेरेंटिंग। तो परमिसिव पेरेंटिंग को क्या बोलते हैं? इसको अनुमोदक पेरेंटिंग, इसके दो नाम हैं हिंदी में, अनुमोदक पेरेंटिंग या अनुज्ञानात्मक पेरेंटिंग। क्या? अनुज्ञानात्मक पेरेंटिंग, अनुज्ञानात्मक पेरेंटिंग, ठीक है। आप लिख लीजिए, मैं बोल रही हूँ अनुज्ञानात्मक, इसको दो बोलते हैं, परमिसिव पेरेंटिंग को अनुमोदक पेरेंटिंग और अनुज्ञानात्मक पेरेंटिंग, ठीक है। ये फोर्थ पेरेंटिंग है अनइन्वॉल्व्ड पेरेंटिंग यानी कि असंबद्ध पेरेंटिंग, ठीक है। या इसी को इंग्लिश में एक नाम और बोलते हैं निगलेक्ट, निगलेक्टलेस पेरेंटिंग। क्या बोलते हैं? निगलेक्ट, लिख लीजिए आप, हिंदी लिख लीजिए या इंग्लिश लिख लीजिए कि ये निगलेक्ट पेरेंटिंग स्टाइल, ठीक है। हम्म। तो आइए अब इनको समझते हैं। ये पिक्चर आप लोग देख रहे हैं तो कुछ थोड़ा बहुत तो समझ आ रहा होगा कि ये पिक्चर क्या दिखा रही है, है ना। ये पेरेंटिंग स्टाइल है ऑथोरिटेटिव, ये है ऑथोरिटेरियन, ये परमिसिव, ये है अनइन्वॉल्व। तो ये जो ऑथोरिटेटिव है इसमें क्या होता है कि जो वो पेरेंट्स आते हैं जो नियम कानून तो बनाते हैं अपने बच्चे के लिए, लेकिन उसको कैसे फॉलो करना है उसमें भी सपोर्ट करते हैं।
ठीक है? यानी कि नियम कानून भी बनाते हैं और सपोर्ट भी करते हैं। यानी कि गलती करते हैं तो डांट भी मिल जाती है और अच्छा करते हैं तो उसकी अच्छाई भी हो जाती है, उसको अच्छा भी बोला जाता है। तो ये ऑथोरिटेटिव पेरेंटिंग है। athotarian पेरेंटिंग में क्या होता है कि नियम कानून तो इसके ऊपर बनाए जाते हैं, यानी डिमांडिंग तो होती है कि तुम ये करो, तुम ये करो, तुम ये ना करोगे, तुम वो करोगे, मैंने तुम्हें ये बोला है, तुम ये करो, तुम ये करोगे या नहीं करोगे, यानी कि डिमांडिंग तो हाई होती है, ठीक है, बच्चे के ऊपर पेरेंट्स की। लेकिन ये बच्चा उसको पूरा कैसे करे इसका सपोर्ट नहीं रहता पेरेंट्स का, तो ये authoritative पेरेंटिंग होती है, यानी कि हाई डिमांडिंग होती है और सपोर्ट बिल्कुल नहीं होता। तीसरी है permesive पेरेंटिंग या अनुमोदक पेरेंटिंग। तो इसमें क्या होता है permesive पेरेंटिंग में, जैसे ये आप एक अच्छा एग्जांपल मैं बता देती हूँ कि जो बड़े घर के लड़के बच्चे होते हैं, बाइक लेके सड़कों में घूम रहे होते हैं, तो वो क्या करेंगे, कहीं किसी को एक्सीडेंट मारेंगे, कहीं किसी को एक्सीडेंट मारेंगे, गलती उन्हीं की हो गई, ठीक है, लेकिन उनका कुछ नहीं होगा। क्यों कुछ नहीं होगा? क्योंकि उनका, उनके पेरेंट्स उसके ऊपर फुल सपोर्ट है, कोई डिमांडिंग नहीं है, कोई नियम कानून नहीं है उनके ऊपर, लेकिन उनके पेरेंट्स का उस बच्चे पर पूरा सपोर्ट है कि हमारे बच्चे को कुछ नहीं हो सकता, जो किया सो किया, ठीक है, कोई नियम कोई कानून लागू नहीं होगा। वो होती है अनुमोदक या अनुज्ञानात्मक या permesive पेरेंटिंग। चौथी लिखी है अनइन्वॉल्व पेरेंटिंग, यानी कि ये अनइन्वॉल्व पेरेंटिंग वो पेरेंटिंग है जिसमें बच्चा कुछ भी करे, माँ को, पेरेंट्स को, माँ बाप को कोई मतलब नहीं है। कह देते हैं जाओ तुम्हें जो करना है करो, जो तुम्हारी मर्जी वो करो, हमें तुमसे कोई मतलब नहीं है, तुम बिल्कुल फ्री हो, बच्चा बिल्कुल फ्री रहता है। तो ये अनइन्वॉल्व या असंबद्ध पेरेंटिंग या निगलेक्टलेस पेरेंटिंग कहलाती है, ठीक है। अभी मैं इसको और क्लियर करने की कोशिश कर रही हूँ आपको, एक पिक्चर और मैंने लिया है, चलिए आइए ध्यान देते हैं। हम्म, ये authoritative पेरेंटिंग, इसका क्या मैंने हिंदी नाम बताया है, अधि हाँ, आधिकारिक पेरेंटिंग। क्या? आधिकारिक पेरेंटिंग। और ये कौन सी पेरेंटिंग स्टाइल है? अधिकारवादी पेरेंटिंग स्टाइल, ठीक है, ये अधिकारवादी है, यानी इसको और ये भी बोल सकते हैं ये सत्तावादी है। कौन सी है? सत्तावादी, सत्तानायक, ये शब्द आप लोगों ने सुना होगा, सत्तावादी, सत्तानायक, ये वो पेरेंटिंग है, ठीक है। और ये आधिकारिक पेरेंटिंग यानी कि जनतांत्रिक या लोकतांत्रिक डेमोक्रेसी, ये वो वाली पेरेंटिंग है। यानी सबसे सर्वश्रेष्ठ पेरेंटिंग कौन सी है? authoritative पेरेंटिंग, ठीक है। ये athotarian पेरेंटिंग क्या है कि ये सत्तावादी है, सत्तानायक है, ठीक।
तीसरी पढ़ते हैं। तीसरी अच्छा यहाँ पे और लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा। ये हाई डिमांडिंग, ये हाई डिमांडिंग है और क्या है? हाई डिमांडिंग, हाई सपोर्टिव। ये डिमांडिंग, यहाँ पे हाई डिमांडिंग क्या है? हाई डिमांडिंग का मतलब क्या है कि वो पेरेंट्स जो बच्चे से डिमांड रखते हैं, नियम कानून बनवाते हैं। और सपोर्ट क्या है? जो नियम कानून बनाया उनको सपोर्ट, उनको फॉलो बच्चा कैसे करे उसका सपोर्ट फुल करते हैं, यानी कि हाईली सपोर्टिव, हाईली डिमांडिंग। कौन सी पेरेंटिंग स्टाइल है? आधिकारिक पेरेंटिंग स्टाइल, ठीक है। और जो दूसरी पेरेंटिंग स्टाइल है उसमें हाईली डिमांडिंग, यानी नियम कानून तो बनाए जाते हैं कि ये करो वो करो, ऐसा करना होता है वैसा करना होता है, लेकिन कोई सपोर्ट नहीं उनका होता। पेरेंट्स पेरेंट्स कोई सपोर्ट नहीं होते हैं, नॉट सपोर्टिव होते हैं, हाईली डिमांडिंग नॉट सपोर्टिव. कौन सी पेरेंटिंग स्टाइल है ये? अधिकारवादी पेरेंटिंग स्टाइल है। इसी वजह से ये अधिकारवादी है। और अधिकारवादी को क्या बोल सकते हैं हम? सत्तावादी पेरेंटिंग स्टाइल भी बोलते हैं, सत्तावादी, ठीक है। इन शब्दों पे ध्यान दीजिएगा आप लोग। Highly sub demanding, highly supportive, highly demanding, highly supportive, आधिकारिक parenting, highly demanding not supportive, highly demanding not supportive, अधिकारवादी पेरेंटिंग स्टाइल यानी सत्तावादी, ठीक है। हाईली डिमांडिंग का क्या मतलब? नियम कानून बनाए जाते हैं, ठीक है। और सपोर्टिव ये नियम कानून कैसे फॉलो करना है उनमें सपोर्ट किया जाता है, फुल सपोर्ट होता है, तो ये सपोर्टिव है। तो जिसमें हाईली डिमांडिंग हो, नॉट सपोर्टिव हो, तो वो अधिकारवादी पेरेंटिंग स्टाइल, ठीक है। तीसरी है permissive parenting style. Permissive parenting style means अनुमोदक या अनुज्ञानात्मक, अनुमोदक या अनुज्ञानात्मक भी बोल सकते हैं इसको हिंदी में। अब इसमें क्या है कि इसमें दिया हुआ है, देखिए, highly supportive, highly supportive not demanding. जैसे मैंने बताया था कि बड़े घर का बच्चा है, कोई जाएगा एक्सीडेंट करके आ जाएगा, तो उसके ऊपर कोई डिमांडिंग नहीं है, कोई नियम कानून नहीं है, लेकिन फुल सपोर्ट है पेरेंट्स का। क्या है? पेरेंट्स का फुल सपोर्ट है, उस लड़के का, उस बच्चे का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। क्यों? क्योंकि उसके पेरेंट्स का फुल सपोर्ट है, कोई नियम कानून नहीं है। जैसे बड़े बड़े लोगों के बच्चे होते हैं, सीएम के, इनकी बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो ये परमिसिव पेरेंटिंग आप लोग समझ गए होंगे बहुत अच्छे से, हाई सपोर्टिव नॉट डिमांडिंग, ठीक है। चौथी पेरेंटिंग स्टाइल है अनइन्वॉल्व। कौन सी? अनइन्वॉल्व पेरेंटिंग या निगलेक्टफुल पेरेंटिंग, इसी को हिंदी में बोलते हैं असंबद्ध पेरेंटिंग। कौन सी? असंबद्ध पेरेंटिंग, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, बच्चा एकदम फ्री है और ये पेरेंट्स एकदम फ्री है, बच्चे को जो करना है वो करो, वो अपनी मर्जी से वो अपना अकेले खेल रहा है और पिताजी अपनी अपनी मर्जी से अपना मगन है, यानी अनइन्वॉल्व पेरेंटिंग है, ठीक है। अब ये इन चीज़ों को एकदम ध्यान से देखिएगा।
Highly demanding highly demanding highly supportive आधिकारिक parenting highly demanding not supportive अधिकारवादी पेरेंटिंग ठीक है? और highly supportive highly supportive not demanding यानी कि अनुमोदक या परमीजे पेरेंटिंग इसी को अनुज्ञानात्मक पेरेंटिंग भी बोलते हैं। चौथी है अनइन्वॉल्व या निगलेक्टफुल पेरेंटिंग या इसी को असंबद्ध पेरेंटिंग भी बोलते हैं, यानी कि बच्चा फ्री है और पिताजी फ्री है। ये चौथी। अब मैंने कुछ क्वेश्चन लिया है यहाँ पे तो आइए अब क्वेश्चन आपको ये समझ में आया होगा तो आप ज़रूर वो क्वेश्चन आंसर कर पाएँगे। तो क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आए हुए हैं, मैंने चार पाँच क्वेश्चन लिया है और चार पाँच ही नहीं आए हैं, वो चार पाँच मुझे मिले हैं, मैंने अभी पढ़ा है दो चार दिन पहले, तो वो मुझे चार पाँच मिले हैं, इसलिए मैंने वो लिया है, ठीक है। हम्म चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कारक नहीं है जो तनाव के विरुद्ध एक बच्चे की रक्षा करेगा? तनाव के विरुद्ध एक बच्चे की रक्षा करेगा, कौन सा एक कारक नहीं है? तो कौन सा कारक नहीं है जो तनाव के विरुद्ध यानी कि नॉट सपोर्टिव होता है, हाईली डिमांडिंग नॉट सपोर्टिव कौन सा होता है? वही तो है यहाँ पे, यहाँ तो यही तो कह रहा है ना कि वह कौन सा कारक नहीं है जो तनाव के विरुद्ध, यानी उसका बच्चा तनाव के विरुद्ध है या तनाव में है तो उसमें बच्चे की रक्षा करेगा, यानी कि नॉट सपोर्टिव है ना। तो नॉट सपोर्टिव किसमें था, किस पेरेंटिंग में था? अधिकार, अधिकारवादी पेरेंटिंग में ना, उसमें क्या था अधिकारवादी में? हाईली डिमांडिंग नॉट सपोर्टिव, कि हाईली हाईली डिमांडिंग था कि नियम कानून बनवाए जाएँगे, बनाए जाएँगे, लेकिन उनमें सपोर्ट नहीं होगा। तो वो कौन सी पेरेंटिंग स्टाइल है? अधिकारवादी पेरेंटिंग स्टाइल, इसी को सत्तावादी या सत्तानायक पेरेंटिंग स्टाइल भी बोलते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, बच्चों को कोई नियम या संरचना ना देने से, बच्चों को कोई नियम या संरचना ना देने से किस प्रकार की अभिभावक शैली की विशेषता यहाँ पे है? यानी कि कोई नियम या संरचना ना देने से, नॉट डिमांडिंग, यहाँ पे नॉट डिमांडिंग. अब नॉट डिमांडिंग से समझ में आ रहा होगा कि not demanding full supportive, not demanding full supportive. तो ये कौन सी पेरेंटिंग स्टाइल है जहाँ पे फुल सपोर्ट होता है बच्चे के ऊपर पेरेंट्स का, लेकिन कोई नियम कानून कोई डिमांडिंग नहीं होती है। आधिकारिक में क्या होता है? आधिकारिक में क्या होता है? इसमें हाईली सपोर्टिव हाईली डिमांडिंग। और अधिकारवादी में, अधिकार अभी अभी पीछे वाला क्वेश्चन अधिकारवादी था तो उसमें क्या था? उसमें हाईली डिमांडिंग थी नॉट सपोर्ट था, नॉट सपोर्ट था। अभी पिछले क्वेश्चन में क्या था? कोई सपोर्ट नहीं था, बच्चा तनाव में है फिर भी पेरेंट्स का कोई सपोर्ट नहीं है, तो वो अधिकारवादी थी, यानी ये तो नहीं होगी, है ना। और ये हाईली डिमांडिंग हाईली सपोर्टिव है, ये उलझा हुआ, ये कोई पेरेंटिंग नहीं है, तो बच्चा कौन सा परमिसिव पेरेंटिंग, अनुमोदक या इसी को अनुज्ञानात्मक पेरेंटिंग बोलते हैं। यानी जो बड़े घराने के लड़के होते हैं तो वो किस पेरेंटिंग में आते हैं, उनके पेरेंट्स किस स्टाइल के हैं, अनुमोदक या परमिसिव पेरेंटिंग स्टाइल के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि वे माता पिता, हाँ, वे माता पिता जो बच्चे को दंडित करने में विश्वास करते हैं, दंडित करने में विश्वास करते हैं, दर्शाता है, दंडित करने में विश्वास करते हैं, यानी कि दंडित करने में विश्वास करते हैं, क्या दंडित करने में विश्वास करते हैं तो क्या मीन्स, मीन्स क्या निकला कि यानी हाईली क्या होते हैं, हाईली डिमांडिंग होते हैं, है ना, हाईली डिमांडिंग और नॉट सपोर्टिव, नॉट सपोर्टिव. तो जब हाईली डिमांडिंग होते हैं, नॉट सपोर्टिव होते हैं, बच्चे को दंडित करने में विश्वास रखते हैं, नियम कानून बनाया और यदि पालन नहीं हुआ तो उसको दंड दे दिया, तो ये क्या है, हाईली डिमांडिंग होते हैं, ठीक है। और सपोर्ट नहीं होता, मान लो बच्चे से कोई गलती हो जाती है तो क्या दंड देना चाहिए, उसको सपोर्ट भी तो करना चाहिए, यानी कि हाईली डिमांडिंग है, नॉट सपोर्टिव है, तो वो कौन सी अधिकार पेरेंटिंग स्टाइल है, यानी कि अधिकार आधिकारिक में क्या था, हाईली डिमांडिंग हाईली सपोर्टिव। यदि आधिकारिक होता तो हाईली डिमांडिंग तो है ही, लेकिन वो सपोर्ट भी करता, दंड नहीं देता, तो वो आधिकारिक हो जाती, लेकिन उसने दंड दिया, यानी कि वो क्या है, अधिकारवादी पेरेंटिंग स्टाइल है। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे राइट होगा। और असंबंध में ये, असंबंध में क्या होता है, अनइन्वॉल्व पेरेंटिंग है, कोई मतलब नहीं है, बच्चा फ्री, पिताजी फ्री, मम्मी जी फ्री। और अनुमोदक पेरेंटिंग में क्या होता है कि इसमें डिमांड कुछ कोई नहीं होती और फुल सपोर्ट होता है, राजा बाबू का कहीं से भी आए किसी को मार कूट के और हमारे बेटे को कोई कुछ नहीं कह सकता, है ना, तो ये होती है। तो यहाँ पे right answer option number C होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, जो माता पिता बहुत सारे नियम बनाते हैं, जो माता पिता बहुत सारे नियम बनाते हैं यानी हाईली डिमांडिंग, लेकिन अपने बच्चे बच्चों को नियम का पालन करने के लिए सहायता करते हैं, समझिएगा। जो माता पिता बच्चे के लिए नियम बनाते हैं, नियम बनाते हैं यानी क्या हुआ, हाई डिमांडिंग, क्या हुआ? हाई डिमांडिंग, ठीक है। लेकिन बच्चों को नियम का पालन करने के लिए सहायता भी तो करते हैं, यानी कि high supportive, high demanding, high supportive. High demanding, high supportive सुन के एकदम क्लिक हो जाना चाहिए कि वो कौन सी पेरेंटिंग है, आधिकारिक पेरेंटिंग या athoritative पेरेंटिंग। दोनों में एच एच है, हाई डिमांडिंग हाई पेरेंटिंग, यानी कि आधिकारिक पेरेंटिंग, यही सर्वश्रेष्ठ पेरेंटिंग है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या है क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सी पालन पोषण शैली अधिक उत्साह है, अधिक उत्साह और अधिक नियंत्रण की विशेषता है, अधिक उत्साह और अधिक नियंत्रण की विशेषता है, तो वो कौन सी है? अधिक उत्साह, अधिक उत्साह, ठीक है, और अधिक नियंत्रण यानी कंट्रोल, कंट्रोल यानी क्या? हाई डिमांडिंग, ठीक है, high demanding not supportive, high demanding not supportive, कौन सी पालन पोषण आई, कौन सी नहीं, कौन सी पेरेंटिंग स्टाइल है ये? अधिकारवादी पेरेंटिंग स्टाइल है, ठीक है। कौन सी पालन पोषण शैली हाई नियंत्रण, वही तो लिखा हुआ है ना, देखिए अधिक उत्साह और अधिक नियंत्रण, नियंत्रण यानी कंट्रोल, कंट्रोल यानी डिमांडिंग, ठीक है। हाई कंट्रोल, हाई कंट्रोल वही तो है, हाई कंट्रोल यानी कि क्या, बच्चे के ऊपर डिमांडिंग है, ठीक है। तो कौन सी पेरेंटिंग स्टाइल है? Not supportive, high demanding, अधिकारवादी पालन पोषण। चलिए athoritarian पेरेंटिंग स्टाइल, ठीक। देखते हैं एक आध क्वेश्चन और है शायद, हाँ एक क्वेश्चन और है, अच्छा ये रिपीटेड क्वेश्चन है। चलिए ठीक है, आप लोग एक बार रिवाइज करिएगा ठीक से, कोई डाउट हो तो दोबारा पूछ लीजिएगा, मैं कोशिश करूँगी आपका डाउट क्लियर करने के लिए। इस तरह के और भी क्वेश्चन हैं, पेपर आप लगाए होंगे तो वो पेपर मिला मिलेगा आपको, क्वेश्चन मिलेंगे। तो यदि एक क्वेश्चन मिलता है तो उसके चारों ऑप्शन आपको पढ़ना है। चार ही पेरेंटिंग स्टाइल होती हैं, चारों ऑप्शन में कौन-कौन सी पेरेंटिंग स्टाइल है, तो कौन सी में क्या होता है ये आपको बड़े ध्यान से पढ़ना है, वहाँ पे समझना है, ठीक है। चलिए कुछ हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर करिएगा, बेल आइकन ऑन करिएगा, ताकि मैं जो छोटे-छोटे टॉपिक जो मुझे ज़रूरी लगते हैं कि ये मैं शेयर करूँ, मैं भी कुछ सीखूँ और आप भी कुछ सीखें, तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा। चलिए ओके, thank you.